फिल्म की शुरुआत 1945 से होती है, जहां एक प्लेन में कोई गड़बड़ी हो गई थी, जिस वजह से उसे जापान की एक आइलैंड पर उतारा जा रहा था। ये काम एक सीनियर पायलट कर रहा था जिसका नाम Shikishima होता है। वो इस वक्त अपनी पूरी टीम के साथ था। आइलैंड पर आने के बाद वो एक सीनियर मैकेनिक के पास आया और उसे प्लेन ठीक करने को कहता है। Shikishima खुद इस आइलैंड पर घूमने के लिए आगे बढ़ा। वो समंदर में अजीब तरह की मछलियाँ देखता है जो मरी हुई थी। घूम फिर कर वो रात को वापस आया। प्लेन के पास वो जैसे ही पहुंचा, सबको इमरजेंसी अलार्म की आवाज सुनाई देती है, जिस वजह से पूरी टीम घबरा गई, क्योंकि तभी इनके सामने Godzilla आ जाता है। वो आगे बढ़ रहा था, उसे देखकर सारे लोग काफी डर जाते हैं। वो भागने लगे, किसी को भी कुछ समझ नहीं आती। मैकेनिक कहता है कि हम इसे अपनी मशीन गन से मार सकते हैं। Shikishima जी, आपको ऐसा करना चाहिए। अब Shikishima गन तो लेता है, पर Godzilla के पास आने पर न जाने उसे क्या हुआ, वो मशीन गन से गोलियां ही नहीं चला पाता। इसीलिए सभी सिपाहियों को अपनी छोटी मोटी गन से गोलियां चलानी पड़ती है। ये देख Godzilla गुस्से में आ गया, आगे बढ़ने लगा, सबको ही कुचलने लगता है। देखते ही देखते वो सबको चींटियों की तरह मसल कर मार देता है। ये देखकर Shikishima काफी डर गया, जिसके साथ ही वहाँ जोरदार धमाका हुआ। Shikishima काफी दूर जाके गिरा, वही बेहोश हो जाता है और सबको मारने के बाद Godzilla जोरों से दहाड़ने लगता है। सुबह जाकर Shikishima को होश आई। आगे बढ़ने पर उसने देखा कि मेरी पूरी टीम मारी गई है, हर तरफ उनकी लाशें पड़ी हुई थी। लाशों को मैकेनिक यहाँ एक साथ लाकर रख रहा था, क्योंकि Godzilla के हमले में वो किसी तरह बच गया था। Shikishima के वहाँ आने पर मैकेनिक उस पर काफी भड़क गया, कहता है कि इन सब की मौत की जिम्मेदार तुम हो, तुमने Godzilla पर वार नहीं किया, इसलिए सभी मारे गए। जो सुनकर वो काफी दुखी हो गया। कुछ टाइम के बाद Shikishima को बाकी पायलट्स के साथ वापस टोक्यो भेज दिया जाता है। वो जब घर आया तो पता चला कि यहाँ बमबारी की वजह से सब कुछ तहस नहस हो गया है, सारे घर टूट फूट गई। यहाँ तक कि Shikishima का घर भी पूरा बर्बाद हो चुका था। यहाँ उसकी पड़ोसन मिली, कहती है कि तुम बच गए हो। रोती हुई बोली, पर मेरा बेटा मारा गया। Shikishima पूछता है क्या मेरी मॉम डैड जिंदा है? वो कहती है कि नहीं, यहाँ सभी मारे गए। दुखी होकर आगे बढ़ बार बार यही कहती रहती है कि हमारी किस्मत ही खराब है, जिसमें हमारे साथ ये सब हो गया। Shikishima जब आगे बढ़ा तो पुलिस एक औरत के पीछे पड़ी हुई थी। उसने हाथ में बच्चा उठाया हुआ था। औरत जब भाग रही थी तो वो उसके सामने आ गया। तब औरत Shikishima को वो बच्चे पकड़ाकर वहाँ से भाग जाती है। वो जब थोड़ा आगे बढ़ा तो वही औरत उसके पास आई। Shikishima उसे पूछता है कि तुम कौन हो? वो बताती है कि मेरा नाम नोरी है। ये बच्चे मुझे एक जगह पर मिली थी, मैंने इसे ले लिया क्योंकि इसके मॉम डैड भी धमाके में मारे गए। ये सुनकर Shikishima कहता है ये कि, और बच्ची उसे पकड़ाकर आगे बढ़ने लगा। नोरी भी उसके पीछे पीछे जाने लगी, कहती है कि तुम हमें इस तरह अकेले नहीं छोड़ सकती। रात के वक्त ये लोग Shikishima के घर के पास गई। नोरी बताती है कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और सच बात तो ये है कि इस बच्चे की मॉम ने इसे मेरे हवाले कर दिया था, ये कहकर कि अगर मुझे कुछ भी हुआ तो इसे तुम पाल लेना। जो सुनकर Shikishima काफी खुश हो गया, कहता है कि तुम बहुत अच्छे इंसान हो जो इस छोटी सी बच्ची को पाल रही हो। अगले दिन काम की तलाश में Shikishima आगे बढ़ा। पड़ोसन उससे पूछती है कि वो औरत और बच्चे कौन है? Shikishima जवाब देता है कि मुझे नहीं पता, वो मेरे पीछे आ गई थी, हमारी तरह वो भी बेघर और लाचार है। पड़ोसन फिर पूछती है कि वो बच्चे हर वक्त क्यों रोती रहती है, क्या उसकी मॉम उसे दूध नहीं पिलाती, कोई चीज नहीं खिलाती। Shikishima कहता है कि वो उस औरत नोरी की बच्ची नहीं है। ये सुनकर पड़ोसन को बच्ची पर तरस आ गया। वो उसे दूध पिलाती है, ये उसे शुक्रिया अदा कहती है और एक साथ ही लेने लगी। एक साल तक सब ऐसे ही चलता रहा। एक दिन Shikishima कहता है कि मुझे गवर्नमेंट की एक नौकरी का खत मिला है जिसमें मैंने समंदर की गहराइयों में मिशन करने जाना है। दरअसल मेरा काम वहाँ बॉम्ब्स को ढूंढकर उन्हें खत्म करना है जो माइंस खुदाई करके वहाँ लगाए गए हैं। वो दूसरी जंग के दौरान अमेरिका और जापान ने लगवाए थे वहाँ। नोरी कहती है मगर ये काम काफी खतरनाक लग रहा है। Shikishima कहता है कि हाँ मैं तो खतरनाक, लेकिन इसके बदले हमें बहुत सारा पैसा मिलेगा जिससे हम जिंदगी में आगे बढ़ सकते हैं, बहुत खुश रहेंगे, जो बच्चे के लिए बहुत जरूरी है। नोरी कहती है मगर मैं तुम्हें मरने नहीं देना चाहती। Shikishima कहता है पर मुझे कुछ नहीं होगा क्योंकि गवर्नमेंट हमें काफी अच्छे हथियार और कश्तियाँ दे रही है। पर अगले दिन Shikishima जब काम पर गया तो उसे पता चला कि गवर्नमेंट ने इनके साथ बस झूठ बोला है क्योंकि इन्हें बस आम से हथियार और कश्तियाँ दी जा रही है। यहाँ Shikishima की मुलाकात डॉक्टर से भी हुई जो इस पूरे मिशन के हेड थी। डॉक्टर उसे भी कश्तियों के बारे में सारी बात समझा देता। डॉक्टर के लोग एक माइन बॉम्ब को ढूंढ कर उस पर निशाना लगा रही थी, कई बार शूट करते ही, लेकिन उनका निशाना ठीक नहीं लग रहा था, हमेशा चूक जाता था। मगर जब Shikishima निशाना लगाता है तो वो आसानी से ही माइन बॉम्ब को फोड़ देता है, जो देखकर डॉक्टर काफी खुश हो गया। रात को Shikishima को वही सपना आया जिसमें Godzilla उसके साथियों को कुचलता हुआ आगे बढ़ने लगता है। ये भयानक सपना देखते Shikishima चौंक कर उठ जाता है। अपने साथियों की मौत पर काफी दुखी होने लगा। नोरी उसे पानी पिलाती है। Shikishima बताता है कि मुझे ऐसे भयानक सपने आते रहते हैं, उम्मीद करता हूँ कि जन मैं ये सब भूल जाऊँ। वो काफी दुखी होने लगा। तब नोरी उसे संभालती है। अब एक आइलैंड पर न्यूक्लियर धमाका हुआ जो अमेरिका ने करवाया होता है। फिर ऐसे ही वक्त गुजरता गया जहाँ Shikishima अपनी टीम के साथ और भी कई सारे बॉम्ब्स को तबाह कर देता है और हंसी खुशी नोरी और बच्चे के साथ रहने लगता है। ये लोग अपना घर भी बना लेते हैं जहाँ Shikishima अपने पूरे टीम को लाया। नोरी सबके लिए खाना बनाती है, सब काफी खुश हुई। उन्होंने तारीफ की, कहती है भाभी खाना बहुत मजे का बना है। ये सुनकर नोरी कहती है मैं Shikishima की वाइफ नहीं हूँ, जो सुनकर पूरी टीम काफी चौंक जाती है। तब Shikishima उन्हें बताता है कि धमाके के बाद से ही ये मेरे साथ रह रही है क्योंकि इसका मेरी तरह कोई भी नहीं है और ये बच्चे भी हम दोनों के नहीं हैं। जिस पर टीम कहती है कि आप दोनों को शादी कर लेनी चाहिए। एक दिन नोरी Shikishima को कहती है कि मुझे एक जगह पर नौकरी मिली है, मैं जल्द ही अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊँ और बच्चे को पड़ोसन संभाल लेंगी, मेरी उनसे बात हो गई है। जिस पर Shikishima भी मान जाता है। अब बताया गया कि अमेरिका जगह जगह न्यूक्लियर हमले करवा रहा है, जिसका उल्टा असर ये हुआ कि Godzilla और ज्यादा बड़ा, खतरनाक और ताकतवर बन गया है और अब वो जापान की तरफ बढ़ रहा था। अब ये टीम जब आगे बढ़ी तो इन्हें वो शिप बर्बाद हुई नजर आई जो 1945 में Godzilla की उंगली से बर्बाद हुई थी। ये देखकर टीम काफी चौंक गई। वो सोचते हैं कि ये काम भला कौन सा जानवर कर सकता है जो इतना बड़ा था। तब Shikishima बताता है कि ये Godzilla ने किया था क्योंकि वहाँ उसे मरी हुई मछलियाँ नजर आ जाती है। वो बताता है कि जब भी Godzilla ऊपर आने वाला होता है तो वो नीचे के जानवरों को मार कर ऊपर भेज देता है। ये चीज मैंने एक आइलैंड पर देखी थी। अब अचानक ही कई सारी बड़ी मरी हुई मछलियाँ शिप के चारों तरफ फैल जाती है, जो देख Shikishima काफी घबरा गया क्योंकि समझ गया था कि यहाँ पे Godzilla आ रहा है। वो डरते हुए कहता है कि हमें यहाँ से जल्द से जल्द निकलना चाहिए, जिसके साथ ही Godzilla पानी से बाहर आ जाता है। वो इनकी शिप के पीछे लग गया था और ये लोग तेजी से आगे बढ़ रहे थे। Shikishima और डॉक्टर एक काफी बड़ा बॉम्ब पानी में फेंकती है जो Godzilla से जा टकराता है। इन्होंने कई सारे धमाके किए पर Godzilla का जिस्म इतना मजबूत था कि इन धमाकों का उस पर कोई असर नहीं होता, बल्कि अब वो अपना मुंह भी बाहर निकाल कर आगे बढ़ने लगता है। ये लोग एक और बॉम्ब पानी में फेंकते हैं, लेकिन बॉम्ब को फोड़ने वाली तारें कट हो जाती है, इसलिए Shikishima ऊपर आकर मशीन गन से Godzilla के मुंह में कई सारे शूट्स करता है, जिससे वो धमाके होने लगे और Godzilla के मुंह का एक हिस्सा तबाह हो जाता है, लेकिन अचानक ही खुद ब खुद हील होकर ठीक हो जाता है और अब वो पूरा उठ खड़ा हुआ। इससे पहले शिप पर हमला करता तभी दूसरी साइड से जापान की आर्मी आकर अंधाधुंध Godzilla पर हमले करने लगती है, जिससे वो काफी गुस्से में आ गया। शिप के नीचे से जाकर हमला कर देता है, पूरी शिप को पलटने लगा, मगर वो लोग अभी भी नहीं रुकती, बार बार उस पर वार करती रहती है, जिससे Godzilla भी जख्मी हो गया, पानी में चला जाता है और अब वो खतरनाक लहरें छोड़कर शिप को पलट के ही रख देता है। फिर पानी से बाहर आकर जोर से दहाड़ने लगा। Shikishima की टीम काफी डर जाती है और अब वो वापिस से पानी में चला जाता है। इस हमले में Shikishima भी काफी जख्मी हो गया। वो जब घर आया तो नोरी उसे देखकर काफी परेशान हो जाती है, कहने लगी कि तुमने इतने सालों से हमें संभाल रखा है पर आज तक नहीं बताया कि तुम इतने परेशान क्यों रहती हो। शायद तुम मुझे अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं समझती और अगर तुम अपने दुखों को सुनाकर बांट लोगी तो वो तुम्हें कम लगेगी। तब Shikishima बताता है कि 1945 की मेरी गलती की वजह से सारी टीम मारी गई। मुझे मशीन गन से Godzilla को मारना था, लेकिन मैं काफी डर गया, हमला मुझसे हुआ ही नहीं, इस वजह से Godzilla ने मेरी पूरी टीम को मार दिया। ये सुनकर नोरी उसे संभालती है कि देखो जो किस्मत में लिखा है वो होकर ही रहता और जिसे जिंदा रहना है वो किसी भी हालत में नहीं मरेगा। Shikishima कहता है मैं हर रोज ये चीजें याद करके ही मरता हूँ, काश मैं भी उनके साथ उसी आइलैंड पर ही मर जाता। नोरी फिर उसे समझाती है कि देखो अगर आज तुम जिंदा हो तो जरूर तुम्हारी जिंदगी का कोई बड़ा मकसद बाकी। उधर समंदर में Godzilla फिर से आ गया जो अब एक शिप की तरफ बढ़ने लगता है। वो टीम भी Godzilla पर अंधाधुंध हमले करने लगती है। घर में Shikishima बच्चे के साथ था, जहाँ अचानक इमरजेंसी अलार्म बजने लगता है। रेडियो में बताया जा रहा था कि Godzilla ने एक शहर पर हमला कर दिया है, जो सुनकर Shikishima को नोरी के लिए काफी फिक्र होने लगी क्योंकि वो भी उसी शहर में ही नौकरी के लिए गई, जबकि उस शहर में Godzilla तबाही मचाता हुआ आगे बढ़ने लगता है। इस वक्त नोरी एक ट्रेन में बैठी Godzilla को देख रही थी और अब वो उस ट्रेन पर ही हमला करके पूरी ट्रेन को ही उठा लेता है। वो नोरी वाले ट्रेन के डब्बे को मुंह में लेकर चबाने लगता है। नोरी काफी डर गई जो एक जगह लटकी हुई थी और अब वो अपनी जान बचाने के लिए पानी में कूद पड़ती है। यहाँ कुछ रिपोर्टर्स Godzilla की रिपोर्टिंग कर रही थी उसकी वीडियो बनाकर, उन्हें वो देख चुका था और अब Godzilla उनकी तरफ बढ़ने लगा, लेकिन वो फिर भी वहाँ से नहीं हटी। Godzilla वहाँ आकर मुक्की से उस पूरे टावर को तबाह कर देता है। वो टूट गया जिससे सारे रिपोर्टर्स मारे जाते हैं। नोरी जब भाग रही थी तो यहाँ Shikishima आ गया और अभी दोनों सारे लोगों के साथ भागने लगते हैं।
Godzilla भी उनके पीछे पीछे ही था, जहाँ army उस पर टैंक से हमले कर रही। उसे गुस्सा आ गया और अब Godzilla के पंख और पीठ से नीले रंग की रोशनी निकलने लगती है, जिसके साथ ही वो खतरनाक शुआएं लहरें बाहर निकालने लगता है। ऐसा होती वो जोरदार कई सारे धमाके होने लगी जो वहाँ के सभी लोगों और बिल्डिंग्स को अपनी लपेट में लेने लगी। Shikishima को इससे बचाने के लिए नोरी उसे धक्का दे देती है और इस हमले की तबाही को अपने ऊपर ले लेती है। कुछ देर के बाद Shikishima जब बाहर आया तो उसे नोरी समेत दूर दूर तक कोई भी दिखाई नहीं देता। हर चीज तबाह बर्बाद हो चुकी थी और अब नोरी की मौत की वजह से Shikishima काफी दुखी हो जाता है। वो टूट कर रोने लगा। यहाँ Godzilla चिल्लाते दहाड़ते हुए आगे बढ़ने लगता है। उसे देखकर Shikishima को भी गुस्सा आ गया। वो भी बदला लेने के लिए दहाड़ने लगता है। शहर में सारे लोग हर तरफ फैली तबाही को देखकर काफी परेशान हो जाते हैं और अब से फिर Godzilla पर ये लोग रिसर्च करने लगे। घर आकर Shikishima नोरी के लिए दुआ करवाता है। बच्चे को भी संभाल रहा था जो काफी रो रही होती है। डॉक्टर यहाँ सबको बताता है कि गवर्नमेंट ने हमें और बाकी दुनिया भर के सिपाहियों को Godzilla को रोकने के लिए चुना है और अब मेरे पास एक प्लान है, जिसके बाद वो उन्हें उस जगह पर लाता है जहाँ Godzilla को रोकने वाली पूरी टीम थी। और तभी यहाँ जनरल आकर सबसे मिलते हैं, कहते हैं कि Godzilla के हमले काफी बढ़ चुकी है, इन हालात में हमारी मदद कोई नहीं करेगा, हमें जो भी करना है खुद ही करना होगा। फिर वो बताता है कि Godzilla को हराने के लिए डॉक्टर ने एक प्लान बनाया, जो सुनकर सारे लोग कहते हैं कि हमने Godzilla को अपनी आंखों से देखा है, वो बहुत ताकतवर खतरनाक है, उसे हम किसी भी तरह नहीं रोक सकते। ये सुनकर डॉक्टर कहता है मैं एक नेवी ऑफिसर भी हूँ, साथ ही एक साइंटिस्ट भी हूँ। हमने Godzilla पर हमला किया था जिसमें हम कामयाब भी हुए थे। हमने उसका आधा चेहरा धमाके से उड़ा दिया था, लेकिन वो दोबारा हील होकर ठीक हो गया था। पर इस बार हमारे पास नया प्लान है, हम शिप्स के जरिए Godzilla के जिस्म के अलग अलग हिस्सों पर गैस के सिलेंडर लगा देंगे, फिर उसी की स्पीड से काफी तेजी से उसे समंदर की गहराइयों में फेंक दिया जाएगा। जिस समंदर में हम ये करने वाले हैं वो काफी गहरा है। गहराई में जाने की वजह से प्रेशर उसका जिस्म बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, जिससे वो मर सकता है। ये सुनकर एक ऑफिसर पूछता है कि अगर उसे कुछ ना हुआ तो? इस पर डॉक्टर कहता है कि अगर कुछ ना हुआ तो फिर हमारे पास प्लान बी भी है। प्लान बी में Godzilla जब पानी की गहराई में होगा तब उसके जिस्म पर लगाई गई सिलेंडर्स पर बैलून्स गुब्बारे खुल जाएंगे, जिससे Godzilla जिस स्पीड से नीचे गया था उसी स्पीड से वापस ऊपर आने लगेगा। दो तीन बार बैलून्स के खुलने पर वो प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर पाएगा और उसकी मौत हो जाएगी। ये सुनकर एक ऑफिसर पूछता है सर आपको यकीन है कि इन हमलों से Godzilla मारा जाएगा? इस पर डॉक्टर कहता है कि शायद, लेकिन ये हमें करना ही पड़ेगा क्योंकि इसके अलावा हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है। उसका सर जनरल भी देते हैं कि Godzilla पहले ही काफी कुछ तबाह कर चुका है, अब हमें उसे रोकने के लिए ये जरूर करना चाहिए, जिसके लिए वहाँ के सारे ऑफिसर्स मान जाते हैं। Shikishima अपने पूरे टीम के पास आया। डॉक्टर उन्हें कहता है कि Godzilla को समंदर में सही जगह पर लाने के लिए हमें एक प्लेन को तैयार करना है जो हथियारों से भरा हो, और अब मुझे एक बेहतरीन मैकेनिक की जरूरत है जो ऐसा प्लेन तैयार कर दे। ये सुनकर Shikishima कहता है कि ये काम मेरा दोस्त मैकेनिक कर सकता है, मैं उसे ढूंढ कर लाऊंगा। और अब Shikishima उसे काफी ढूंढ कर आखिर उसके घर गया, जहाँ मैकेनिक उसे मिल भी जाता है, लेकिन वो आज भी उसे काफी बातें सुनाता है कि तुम्हारी वजह से 1945 में हमारी पूरी टीम मारी गई थी। Shikishima कहता है हाँ मैं जानता हूँ, लेकिन अब मुझे अपनी गलती सुधारने का एक मौका मिला है जिसमें मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। Godzilla को मारने के लिए हमें एक प्लेन चाहिए जिसे तुम्हें तैयार करना होगा। इससे हमारे गवर्नमेंट और army की भी हम मदद कर सकते हैं, साथ ही करोड़ों लोगों की भी जानें बचा सकते हैं। जिसके लिए वो मैकेनिक मान गया। वो Shikishima के साथ उस जगह पर आया जहाँ उसने प्लेन तैयार करनी थी। वो आगे बढ़ा, अपने काम पर लग जाता है प्लेन को तैयार करने में। उधर डॉक्टर ने भी कई सारे हथियार और गैस सिलेंडर तैयार करवानी थी। कुछ ही दिनों में प्लेन भी तैयार हो जाती है। कुछ दिन के बाद Shikishima बच्चे से आकर मिला, जहाँ उसने एक पेंटिंग बनाई हुई थी जो कागज वो Shikishima को देती है। जो देख वो कहता है कि बेटा इस पेंटिंग में तुम काफी दुखी लग रही हो, क्या बात है? इस पर वो कहती है कि जी क्योंकि मुझे मॉम बहुत याद आ रही है। जो बताकर वो रोने लगी। उसे देखकर Shikishima को भी काफी दुख हुआ। वो बच्ची को संभालता है। फिर जैसे ही रात हुई वो एक खत लेकर बच्ची के पास रखता है और उसे सुलाकर वहाँ से चला जाता है। वो आकर मैकेनिक से मिला जिसने और भी कई सारे प्लेन्स तैयार करनी थी। एक प्लेन में Shikishima बैठ गया। तो मैकेनिक उसे बताता है कि मैंने इसमें भी बॉम्ब, हथियार और गैस सिलेंडर लगा दिया है, तुम्हें बस इस प्लेन को और इसके बटन्स को अच्छे से इस्तेमाल करना होगा। 1945 में Godzilla ने कुचलकर तुम्हारे सभी साथियों को मार दिया था, पर आज तुम उसे मारकर अपना बदला जरूर लेना। जिस पर Shikishima कहता है कि हाँ मैं ऐसा करूंगा जरूर। वो फिर बच्चे की बनाई हुई पेंटिंग देखने लगा जो इन तीनों की ही थी, और यहाँ वो बच्चे के साथ साथ नोरे को भी याद करने लगता है। अगले दिन बच्चे पड़ोसन के पास आकर उसे Shikishima का खत देती है जो असल में पड़ोसन के लिए ही था। खत के साथ कुछ पैसे थे। खत में लिखा था कि इन पैसों से बच्ची का ख्याल रखना। जो देख पड़ोसन समझ गई कि अब Shikishima जिस मिशन पर गया है वहाँ से वापस कभी नहीं आएगा। जबकि उधर सभी शिप्स समंदर में आगे बढ़ने लगती हैं अपने लोकेशन पर जहाँ इन्हें जाना था। वो पानी में डिवाइसेस की मदद से आवाज पैदा करती है Godzilla को परेशान करने के लिए। जबकि Shikishima अब अपने प्लेन को लेकर उड़ जाता है। Godzilla डिवाइसेस की आवाज से परेशान होकर पानी से निकलकर एक शहर में आ गया था। Shikishima प्लेन को लेकर Godzilla के काफी करीब से गुजर जाता है। फिर उसके चारों तरफ घूमकर हमले करने लगता है Godzilla को भड़काने के लिए। अब Godzilla उसके प्लेन का पीछा करने लगा, इसलिए Shikishima उसे लेकर समंदर में अपने मेन लोकेशन की तरफ बढ़ने लगा। तब डॉक्टर उन्हें आता हुआ देखकर काफी खुश हो जाता है और वो सभी शिप्स को तैयार होने के लिए कहता है। जबकि Shikishima और Godzilla समंदर में लगातार आगे बढ़ रहे थे और अब जैसे ही शिप्स Godzilla के पास आने लगी उसके जिस्म से फिर से नीले रंग की रोशनी चमकने लगती है। एक बार फिर पानी में शुआएं लेरे छोड़ता है, जिससे यहाँ एक बार फिर जोरदार धमाके होने लगी। लेकिन इस बार शिप्स पर इसका कोई खास असर नहीं होता, जिसके बाद ये लोग पानी में सिलेंडर्स फेंकने लगते हैं।
Godzilla के चारों तरफ घूमकर उसके पूरे जिस्म पर सिलेंडर्स लगाने लगते हैं, क्योंकि इस वक्त उसका पूरा ध्यान Shikishima के शिप पर ही था। और अब ये लोग अपने शिप्स के जरिए सभी सिलेंडर्स को चला देते हैं, जिसके साथ ही काफी तेजी से Godzilla को पानी में डुबो दिया जाता है। उसका जिस्म पानी में 1500 मीटर तक नीचे चला जाता है। फिर अचानक ही वो रुक गया, जो देखकर सभी लोग काफी खुश हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि Godzilla मर गया होगा, लेकिन वो इतनी आसानी से मरने वाला नहीं था। पानी में जाकर भी वो उनकी रस्सियों को खींचने लगता है, जिससे वो भी समझ गई कि वो अभी तक जिंदा है। इसलिए अब वो प्लान बी के मुताबिक सिलेंडर में लगाए गए बलून्स को ओपन करने लगती है, जिससे Godzilla एक बार फिर से तेज स्पीड में ऊपर आने लगता है। लेकिन 800 मीटर पर आने के बाद वो रुक जाता है और अब वो उन बैलून्स को एक एक करके तोड़ने लगता है। इसीलिए अब रस्सियों को खींचकर Godzilla को ऊपर लाने की कोशिश की जाती है। कुछ ही देर में वो ऊपर आ तो गया, पर उसके जिस्म पर एक भी खरोच नहीं आई होती। वो जोर से दहाड़ने लगा, फिर से शुआओं की लहर बनाने की तैयारी करता है। उसका खतरनाक बड़ा सा मुंह देखकर सब लोग काफी डर जाते हैं। अपनी मौत को सभी लोग अपनी आंखों के सामने देख रही थी। वो हिम्मत अब हार चुकी थी, लेकिन अभी भी Shikishima प्लेन में बैठकर आगे बढ़ रहा होता है, जहाँ उसे अपने मरे हुए साथियों के साथ ही नोरी की भी याद आने लगती है और उसे एक बार फिर बदले का ख्याल आया। इसीलिए अपने प्लेन को लेकर वो Godzilla के मुंह में ही घुस जाता है और अब जैसे प्लेन तबाह हुआ, काफी बड़े धमाके के साथ Godzilla का पूरा मुंह ही उड़ जाता है। ये देखकर डॉक्टर और सारे लोग Shikishima की मौत पर काफी दुखी हो जाते हैं, पर कुछ ही दूरी पर पैराशूट पर उठती हुई उन्हें Shikishima नजर आ जाता है, जो देखकर सभी काफी खुश हो जाती है कि थैंक गॉड वो अभी जिंदा है। इस सब के बारे में रेडियो के जरिए मैकेनिक को भी पता चल गया था, जो जानकर वो भी काफी खुश हो जाता है और उसे याद आया कि हाँ, मैंने Shikishima को बताया था कि इस प्लेन में पैराशूट भी है। उसे इस बात से काफी खुशी हुई कि उसने अपनी ज़हानत से इस मिशन को कामयाब बना लिया, क्योंकि पैराशूट से उड़ते हुए Shikishima देखता है कि Godzilla का बिना मुंह का जिस्म नीली रोशनी छोड़ते हुए कई सारे टुकड़ों में बढ़ जाता है और वो सारे टुकड़े पानी में जा गिरते हैं और इस तरह Godzilla का खात्मा हो जाता है। सभी लोग Shikishima की बहादुरी पर काफी खुश हुई, उसे इज्जत के तौर पर सैल्यूट करते हैं। और अब यह मिशन के पूरा होते ही ये लोग वापस बेस पर आए, जहाँ भी सारे लोग काफी खुश थे। यहाँ मैकेनिक Shikishima से मिलकर उसे गले से लगा लेता है, कहने लगा कि शुक्र है आखिरकार अपनी बहादुरी से तुमने ये कर ही लिया। यहाँ उसे मिलने पड़ोसन और बच्चे भी आए। पड़ोसन उसे एक खत देती है जो पढ़कर Shikishima काफी हैरान भी हो, साथ ही काफी खुश भी हो जाता है, क्योंकि ये खत नोरी का था जो भी जिंदा थी और घर में इनका इंतजार कर रही थी। ये लोग घर आकर नोरी से मिलते हैं जो हमले में किसी तरह बच गई थी पर काफी जख्मी थी। ये तीनों एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश हो जाते हैं। नोरी उससे पूछती है क्या तुम्हारी जंग खत्म हो गई, जिस पर वो मुस्कुरा कर कहता है कि हाँ और मैं कामयाब रहा। इस पर तीनों मिलकर काफी खुश हो जाती है और अब एक फैमिली की तरह रहने का फैसला करते हैं। लेकिन एक बुरी खबर समंदर की गहराई में दिखाया गया कि Godzilla के जिस्म के टुकड़े फिर से रिजनरेट हो रहे हैं, यानी फिर से ठीक होकर आपस में मिल रही थी, जो हो सकता है कि पूरा Godzilla फिर से बनाने, जो बात बहुत खतरे वाली थी। और इसी के साथ ही इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।